हाय फ्रेंड्स, मैं अश्विन। कंफ्यूजिंग वर्ड्स इस सीरीज के आज के सेशन नंबर फाइव में हमने जिन दो वर्ड्स को चूज किया है वो है मोनोलॉग और Soliloquy. आइए आगे की स्लाइड में हम इनके बीच के डिफरेंस को जानते हैं। ये दोनों ही वर्ड्स अक्सर एग्जाम में ये दोनों ही वर्ड्स अक्सर एग्जाम में वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस में पूछे जाते हैं। कहाँ पर मोनोलॉग होता है और कहाँ पर Soliloquy होता है। रियल लाइफ में भी बहुत सारे लोग इन दोनों वर्ड्स को लेके कंफ्यूज्ड रहते हैं। मुझे उम्मीद है इस सेशन के बाद आपका कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। कंफ्यूजन क्यों है? एक्चुअली में ये जो दोनों वर्ड्स हैं, चाहे वो मोनोलॉग हो और चाहे वो Soliloquy हो, मोनोलॉग में जो मोनो है इसका मतलब भी वन होता है, वन सिंगल, मोनो, मोनोरेल होती, मोनोपोली होती है, मोनोमियल होता है मैथ्स में। और इधर जो एस ओ एल है इससे बनता है सोलो, सोलो का मतलब भी होता है सिंगल। इसी से सॉलिटरी बनता है, सॉलिटरी का मतलब होता है आ, अकेला, कोई ना हो साथ में। एक वर्ड आइसोलेशन होता है, आइसोलेशन में कोविड में लोगों को रखा गया था अकेले, तो एस ओ एल का मतलब भी होता है वन, मोनो का मतलब भी होता है वन। तो अब समझ में नहीं आता कि कहाँ पे क्या होगा। और दोनों ही डायलॉग भी हैं, दोनों ही कन्वर्सेशन भी हैं, बस यही वजह है कि लोग भ्रमित हो जाते हैं। आइए आपके भ्रम को दूर करते हैं। मोनोलॉग में क्या है? Monologue is a long speech by one person in a play और एट अ स्टेज। मोनोलॉग में क्या होता है कि एक व्यक्ति लगातार बोलता है, सामने ऑडियंस बैठी रहती है, वो सुन रही होती है, उसे मोनोलॉग बोलते हैं। मोनोलॉग्स अक्सर बोरिंग भी होते हैं क्योंकि उसमें पार्टिसिपेशन नहीं होता। जनरली जैसे मैं बोल रहा हूँ और आप बैठे हुए हैं, दस बारह लोग बैठे हुए हैं, तो होना ये चाहिए कि मैं कुछ बोलूं, आप कुछ बोलें, आप कुछ बोलें, तीसरा कोई कुछ बोले, तो वो कन्वर्सेशन होता जाता है, पार्टिसिपेशन उसमें उसमें होता है। मोनोलॉग में क्या होता है कि सिर्फ मैं ही बोला चला जा रहा हूँ और सामने वाले व्यक्ति को कोई मौका ही नहीं बोलने को, तो ये मोनोलॉग हो जाता है। इसीलिए कई बार ये बोरिंग हो जाता है। प्रधानमंत्री जी का एक एक मंथली रेडियो प्रोग्राम है जिसका नाम है मन की बात, वो एक मोनोलॉग है। मैं यहाँ ये नहीं कह रहा कि वो बोरिंग है, लेकिन वो मोनोलॉग जरूर है। क्यों? क्योंकि उसमें सिर्फ वो ही बोल रहे होते हैं और बाकी लोग तो सिर्फ सुन रहे होते हैं ना, तो वो एक प्रकार का मोनोलॉग हो गया। ठीक है, हाँ, मन से जो नेता लोग भाषण देते हैं वो भी मोनोलॉग ही हो जाते हैं। Soliloquy में क्या है, यहां भी व्यक्ति अकेले ही बात करेगा, लेकिन अब ऑडियंस नहीं होगी सामने, अब आदमी अपने आप से ही बात करेगा, अपना ही एक क्लोन निकालेगा, है ना, अपना ही अंतर्मन बाहर निकालेगा, उससे वो बात करेगा। अपने आप से जोर जोर से बातें करना। ऑडियंस अगर होगी भी, जैसे प्ले में भी सोलिलोक्वी होता है तो उसमें कैसे ऑडियंस सामने है, ऑडियंस आपको एक कैरेक्टर के रूप में देख रहे हैं, लेकिन आप ऑडियंस से नहीं इंटरैक्ट कर रहे हैं, आप अपनी क्लोन से इंटरैक्ट कर रहे हैं। जैसे आप मूवीज में देखिए कि एक एक्टर ने सोचा कि अब मैं मर जाता हूं, तो तुरंत वो जो है उसका, उसका, उसकी अंतरात्मा बाहर आई और कही ये क्या गंदा काम करने जा रहा है, ये कौन सा कमजोरों वाला काम करने जा रहा है, तुम्हारे पीछे कौन रहेगा, ये कौन मैनेज करेगा, अगर तुम मर जाओगे तो सत्य का पता कौन लगाएगा। तो वो हम आप देख रहे हैं, लेकिन वो है सोलिलोक्वी ही। आदमी अपनी ही आत्मा से बात कर रहा है, वो क्या है, सोलिलोक्वी है। तो जब आप सामने ऑडियंस बैठी है उससे बात कर रहे हैं, लेकिन उसको बोलने का मौका नहीं दे रहे हैं, उसी से इंटरैक्ट कर रहे हैं पर उसको बोलने का मौका नहीं दे रहे हैं, वो मोनोलॉग है। Soliloquy में क्या है, या तो ऑडियंस है ही नहीं, आप एकांत में बैठे हैं और अपने ही आप से बात कर रहे हैं, इंट्रोस्पेक्शन भी नहीं है ये सर, है ना। और ऑडियंस अगर है भी तो ऑडियंस से आपका कोई इंटरेक्शन नहीं हो रहा, आप अपनी ही क्लोन से बात कर रहे हैं, तो ये सोलिलोक्वी हो गया। Talking usually aloud to oneself, ये एक पिक्चर है, बताइए इस क्या है, बताइए, पहली पिक्चर है, बताइएगा सर। चलिए मैं बता देता हूँ, ये ना सोलिलोक्वी है। क्या है? सोलिलोक्वी है। इसमें एक व्यक्ति अपने ही स्कल से बात कर रहा है ना, हो सकता है स्टेज पे हो और ऑडियंस भी हो, लेकिन ये उसको नहीं देख रहा, ये तो अपने स्कल को देख रहा है। ये क्या है? सोलिलोक्वी है। ये पहली इमेज थी। ये क्या है देखिए, हो सकता है थोड़ी सी ब्लर हो इमेज। ये क्या है? इसमें एक व्यक्ति एक भोंपू लिए चिल्ला रहा है, ये मोनोलॉग है सर। इसमें ये अपने आप से कोई बात नहीं कर रहा, गांव के भीतर टहल रहा है, सबको कुछ बता रहा है, लेकिन उनसे नहीं कुछ सुन रहा है। ये क्या है? इमेज नंबर टू में क्या है सर? मोनोलॉग है। अब इसमें बताइए इमेज नंबर थ्री बताइए, मैं नहीं बताऊंगा इसमें, आप कमेंट करके बताइएगा कि ये क्या है, मोनोलॉग है या सोलिलोक्वी है। इमेज को ठीक से देख लीजिएगा। और नंबर फोर पे आते हैं, ये भी क्या है बताइए। हम्म? आदमी को देख लीजिए, उसके दिमाग के ये आइडियाज हैं सर, ध्यान से देख रहे हैं ना, मैसेज टाइप के ही आइडियाज हैं। तो ये क्या है सर? तो आपको क्या बताना है, नंबर फोर नहीं, नंबर थ्री एंड नंबर फोर में क्या है? क्या दोनों में मोनोलॉग है, क्या दोनों में सोलिलोक्वी है, या किसी एक में मोनोलॉग है दूसरे में सोलिलोक्वी है? जो भी है मुझे बताइएगा। आज के सेशन में इतना ही, मुझे उम्मीद है अच्छा लगा होगा। कमेंट करके बताइएगा कैसे लगा और आंसर तो जरूर करिएगा। चलिए, thank you so much, bye, take care, keep learning.